हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम बनाएंगे purwanchal की famous डिश chokha baati. ये खाने में बहुत ही tasty बनी है और ये देखिए हर बाटी हमारी कितनी बढ़िया से सिकी है। इसको बनाना घर में बहुत ही आसान है। इसको हमने डायरेक्ट फ्लेम पर सेका है और कढ़ाई में सेका है। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले चोखे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने एक बैगन ले लिया है। अब इसमें एक चाकू की हेल्प से हम छोटा सा होल कर लेंगे। इसके अंदर लहसुन को इस तरह से दबा देंगे, जिससे कि जब गैस पर इसको हम भूनेंगे तो ये फटेगा नहीं। इसी तरह दो तीन लहसुन हम इसमें दबा देंगे। इस तरह से चोखा बहुत tasty बनेगा। ये देखिए हमने दो तीन लहसुन इसके अंदर इस तरह से दबा दिए हैं। अब चलते हैं इसको भूनने के लिए। गैस की फ्लेम को हम स्लो रखेंगे और इस पर बैगन को और टमाटर को, यहाँ पर हमने चार टमाटर लिए हैं, इस तरह से भून लेंगे। और ये देखिए हमारे बैगन और टमाटर बढ़िया से भुन गए हैं। अब इसकी परत को हम इस तरह से हटा लेंगे और पानी से बढ़िया से इसको धो लेंगे, जिससे कि इसके अंदर जो पानी होता है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। इस तरह हम इसको साफ़ कर लेंगे। अब एक बाउल में इस तरह इसको हम निकाल लेंगे और एक चम्मच से इस तरह से हम मैश करेंगे। इसमें जो हमने लहसुन डाले थे वो भी हमने इसमें ले लिए हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। अब इसको इस तरह हम मैश कर लेंगे और यहाँ पर हम चार बॉयल आलू लेंगे। यदि आप आलू इस चोखे में पसंद करते हैं तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। और इस तरह से हाथों से मसल के डाल देंगे हम इसमें और साथ ही डाल देंगे टमाटर। टमाटर की परत को हमने साफ़ कर लिया था। उस तरह से हम इसमें चला करके एक मैसर से मैश कर लेंगे। इससे चोखा बहुत बढ़िया बनेगा। और ये देखिए बढ़िया से हमारा आलू टमाटर मैश हो गया है। अब मिलाएंगे इसमें एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, आधा चम्मच डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, आधा चम्मच डालेंगे हरी मिर्च और थोड़ा सा डाल देंगे धनिया और एक चम्मच डाल देंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लें और साथ ही डाल देंगे एक चम्मच लेमन जूस और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। आप चाहें तो यहाँ पर एक चम्मच सरसों का तेल डाल सकते हैं, पर हमने यहाँ पर नहीं डाला है। और चोखा बन के हमारा रेडी है। अब लगाएंगे हम बाटी का आटा। यहाँ पर हमने दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है और इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच अजवाइन। इसको हाथों से इस तरह से क्रश करके हम डाल देंगे और स्वाद अनुसार मिला देंगे नमक। यहाँ पे हमने एक छोटा चम्मच नमक लिया है और चौथाई चम्मच लिया है मीठा सोडा और दो चम्मच डाला है ऑयल। अब इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इसका अब हम टाइट डो तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम बढ़िया से डो तैयार कर लेंगे। थोड़ा टाइट डो तैयार करेंगे जिससे कि बाटियाँ बनाने में दिक्कत ना आए।
और ये बाटियाँ बहुत बढ़िया बनेंगी, एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा आप भी। और ये देखिए इस तरह से हम आटे को टाइट गूंदेंगे, ज़्यादा पानी डाल के नहीं गूंदेंगे। इसी तरह हम सूखा सूखा समेट लेंगे और थोड़ा सा पानी लेकर के इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ेंगे इस तरह से। इस पर हम एक सूती कपड़ा ढक देंगे। अब करेंगे बाटी की फिलिंग की तैयारी। यहाँ पर हमने एक कटोरी लिया है सत्तू, ये भुने चने का आटा है। यहाँ पर डाल दिया है कद्दूकस किया हुआ एक चम्मच अदरक, आधा चम्मच कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा डाल दिया है धनिया। एक चम्मच मिला देंगे अचार का मसाला और थोड़ा सा मिलाएंगे नमक और आधा चम्मच मिलाएंगे लेमन जूस और एक चम्मच मिला देंगे सरसों का तेल। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अभी ये सूखा सूखा है इसलिए इसमें हम थोड़ा सा पानी मिलाएंगे और इसको हाथों से इस तरह से इसको थोड़ा सा गीला कर लेंगे, जैसे लड्डू बनने लग जाएं। ये देखिए हमको इस तरह से छोटे-छोटे से लड्डू बना लेंगे, जिससे कि जब हम बाटियाँ भरेंगे तो बाटियाँ भरने में बहुत आसानी हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे और सारे पेड़े बना के हमने रेडी कर लिए हैं। अब देखते हैं हमारा डो तैयार है कि नहीं। अब इसको हम थोड़ा समेट लेंगे। और ये अभी भी देखिए कितना बढ़िया से टाइट है और 10 मिनट रेस्ट करने के बाद ही ये इतना अच्छा है और इससे बाटियाँ बहुत बढ़िया बनेंगी। ये हम चेक करेंगे कितना टाइट है या नहीं। और ये देखिए अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। इस तरह से आटा लेकर के इसको लंबा करके इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ काट लेंगे। आप बाटियों की लोई अपने अकॉर्डिंग ही काट लें। और ये देखिए इस तरह से हम हथेली पर लेकर के उंगलियों से इस तरह से थोड़ा फैला लेंगे। और ये देखिए इतना पतला रखेंगे जिससे कि ये ज़्यादा मोटी भी ना रहे। और एक लड्डू लेकर के सत्तू का इसके अंदर हम फिल कर लेंगे और इसको अच्छे से बंद कर लेंगे। अगर एक्स्ट्रा आटा है तो आप हटा दीजिए, वरना उसमें ही दबा दीजिए। ये देखिए हमने इस तरह बना करके इसको एक गोल शेप दे दिया है और हमारी बाटी बनके रेडी है। एक बाटी और हम देखेंगे, एक लोई लेकर के एक्स्ट्रा आटा हम हटा देंगे और इस तरह से उंगलियों से इसको थोड़ा फैला लेंगे। इस तरह से चेक कर लेंगे और एक सत्तू का लड्डू इसके बीच में हम रख देंगे। इसको अच्छे से बंद कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम सारी बाटियाँ बंद करेंगे और ये बहुत बढ़िया बाटियाँ बनेंगी। इसको इस तरह हथेलियों पर गोल कर लेंगे और ये देखिए कितनी बढ़िया बाटी बनी है। इसी तरह हम सारी बाटियाँ बना लेंगे। यहाँ पर हम लेंगे कढ़ाई, ये मोटे तले की कढ़ाई है, इसमें हल्का सा हमने ऑयल लगा दिया है और इसमें सारी बाटियों को इस तरह से रख देंगे और फ्लेम को स्लो रखेंगे और इसको ढक के हम पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। अब दूसरी तरफ हम इस तरह से एक रोस्टर ले लेंगे और फ्लेम को स्लो कर लेंगे और इस पर कुछ बाटियाँ सेकेंगे।
और ये देखिए, इस पर भी हम बढ़िया से बाटियाँ सेक लेंगे, इसको अलटते पलटते रहेंगे। ये देखिए, फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे, स्लो फ्लेम पर इस तरह से पलट के सारी बाटियाँ सेक लेंगे। आपको जैसे आसान लगे आप वैसे बनाइए। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी बाटियाँ सिक गई हैं बिना झंझट के, और ज़्यादा समय भी नहीं लगा है हमको इनको सेकने में। और दूसरी तरफ ये देखिए कढ़ाई में अभी भी सिक रही हैं, क्योंकि ये बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हम सेक रहे हैं। तो इसको भी इसी तरह हम अलटते पलटते रहेंगे। और बाटियों में जब तक क्रैक्स ना आ जाएं तब तक हमको इन्हें सेकना है। ये देखिए हल्के हल्के से क्रैक्स आने लगे हैं और ये बढ़िया से हमारी गोल गोल बाटियाँ बनके तैयार हो गई हैं। चलते हैं प्लेटिंग के लिए। हमारा चोखा भी बनके रेडी है और हमने थोड़ी सी प्याज के लच्छे काट लिए हैं, इसमें लेमन जूस और नमक मिला लिया है। और यहाँ पर लाल मिर्च को हमने सिरके में पाँच छः घंटे के लिए भिगो दिया था और ये इसमें बहुत tasty लगती हैं। और बाटियों को भी इस तरह से लेकर के हम प्रेस करेंगे, दबा देंगे और इसको घी में बढ़िया से डिप कर लेंगे, जिससे कि घी अंदर तक चला जाए। और ये बहुत सॉफ्ट बाटियाँ हो गई हैं इस तरह से। अब दूसरी बाटी भी हम इसी तरह से देखेंगे जो हमने कढ़ाई में सेकी थी। ये कढ़ाई की बाटी है, इसको इस तरह से हम दबा देंगे। ये अभी काफ़ी गर्म है इसलिए थोड़ा हाथों में लग रहा है। अब ये देखिए इसको बढ़िया से हम घी में डिप कर लेंगे, अंदर तक डूब जाएगी इसमें, तो इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और इसी तरह हम सारी बाटियाँ अपना घी में डिप करके तैयार कर लेंगे और हमारी purwanchal की डिश तैयार है। आपको यदि हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी चोखा बाटी की रेसिपी कैसी लगी है। Thank you.